दोस्तों, कोर्ट में पेंडिंग क्रिमिनल केसेस के लिए एफएसएल रिपोर्ट अर्थात फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी रिपोर्ट को एक महत्वपूर्ण साक्ष्य माना जाता है। कुछ कोर्ट केसों के लिए यह रिपोर्ट इतनी महत्वपूर्ण होती है कि जब तक यह रिपोर्ट नहीं आ जाती, कोर्ट में उन केसों पर बहस भी नहीं होती है। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में एफएसएल और एफएसएल रिपोर्ट के बारे में बताएंगे तथा यह भी बताएंगे कि कोर्ट केस के लिए यह रिपोर्ट इतनी महत्वपूर्ण क्यों होती है। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी प्रकार के लीगल अपडेट्स और लीगल नॉलेज संबंधी वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एफएसएल अर्थात फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी को अदालती विज्ञान प्रयोगशाला के नाम से भी जानते हैं। एफएसएल अर्थात फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी एक सरकारी एजेंसी होती है जहां पर आपराधिक घटना संबंधित भौतिक साक्ष्यों की जांच की जाती है। जैसे यदि मर्डर हुआ है तो मर्डर में प्रयुक्त तलवार, खून से सने हुए कपड़े, बाल, नाखून इत्यादि की जांच की जाती है। एफएसएल द्वारा घटना से संबंधित भौतिक साक्ष्यों की जांच करके जो रिपोर्ट तैयार की जाती है उसे एफएसएल रिपोर्ट कहते हैं। तो दोस्तों, एफएसएल द्वारा घटना संबंधी भौतिक साक्ष्यों की जांच के पश्चात तैयार एफएसएल रिपोर्ट को इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज कोर्ट के सामने एक एविडेंस के तौर पर पेश करती हैं। एफएसएल रिपोर्ट का उपयोग अपराध के कारणों का पता लगाने के लिए किया जाता है। कोर्ट में क्रिमिनल केसेस की प्रोसीडिंग्स के दौरान एफएसएल रिपोर्ट को एक एविडेंस के रूप में मान्यता दी जाती है क्योंकि यह एक्सपर्ट्स का ओपिनियन होती है। तो दोस्तों, हीनियस क्राइम जैसे कि मर्डर, एनडीपीएस एक्ट केसेस या क्रिमिनल केसेस अगेंस्ट वीमन इत्यादि में एफएसएल रिपोर्ट का विशेष महत्व होता है क्योंकि एफएसएल रिपोर्ट अभियुक्त को सजा दिलाने में अहम भूमिका निभाती है। देश में फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज की कमी और कोर्ट की एफएसएल रिपोर्ट पर निर्भरता के कारण देश में लाखों मुकदमों का जो ट्रायल है रुका हुआ है क्योंकि बहुत सी एफएसएल रिपोर्ट अभी तक कोर्ट में नहीं पहुंची हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।